दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Anup पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग छत्तीसगढ़ पटवारी भर्ती के लिए कंप्यूटर के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप छत्तीसगढ़ पटवारी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन द्वारा आपके लिए एक बुक बनाई गई है जो कि कंप्लीट 100% आपके सिलेबस के अनुसार है, यानी कि आपको संपूर्ण सिलेबस एक ही बुक के अंतर्गत मिल जाता है। तो अगर आप इस एक ही बुक से तैयारी करना चाहते हैं जिसमें कि आपको 2016, 2017 और 2019 के प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर भी मिलने वाले हैं और इसमें 3000 से अधिक बहुविकल्पीय प्रश्न भी आपको देखने को मिल जाते हैं और कंप्लीट सिलेबस जैसे कि कंप्यूटर, हिंदी, English, गणित, रीजनिंग, छत्तीसगढ़ का जीएस और इंडिया का जीएस, यानी कि कंप्लीट सिलेबस आपको एक ही बुक के अंतर्गत मिल जाता है। तो अगर आप इस एक ही बुक से अपनी तैयारी को कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप इस बुक को अपने नज़दीकी स्टोर या फिर अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या फिर स्नैपडील से ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है। आपके चार ऑप्शन हैं, आपको इनमें से कौन सा ऑप्शन देख सही है वो बताना है। दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, केवल आपको आंसर बताऊंगा, क्योंकि उसमें बहुत सारा टाइम जो है वेस्ट हो जाता है। तो इसलिए कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, तो कौन सा सही है? तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3, चार्ल्स बैबेज। ये है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी हार्डवेयर यूनिट कंप्यूटर के प्रोसेसर के भीतर ऑपरेशन को निर्देशित करती है? यहाँ पर भी आपके चार ऑप्शन हैं, इसमें से कौन सा सही है आपको बताना है। निम्न में से कौन सी हार्डवेयर यूनिट कंप्यूटर के प्रोसेसर के भीतर ऑपरेशन को निर्देशित करती है? तो आपका सही आंसर है कंट्रोल यूनिट, ऑप्शन नंबर 2 इसका सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कंप्यूटर का मस्तिष्क कौन सा है? आपके ऑप्शन है सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, सीपीयू, मॉनिटर। कौन सा इसका सही आंसर है आपको बताना है। तो इसका जो आंसर बहुत सारे लोगों को पता होगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3, सीपीयू इसका सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कंप्यूटर के कार्य करने की गति को निम्न मात्रक के रूप में मापा जाता है, यानी कि किस मात्रक से नापा जाता है किसको? कंप्यूटर के कार्य करने की गति को। आपके चार ऑप्शन है, कौन सा इसका सही है आपको बताना है।
ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो मेगा हर्ट्ज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र निरूपित करता है, किसको निरूपित करता है? आपके चार ऑप्शन हैं, इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है कि कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र किसको निरूपित करता है। तो आपका सही आंसर है एनालॉग कंप्यूटर को। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसमें ट्रांजिस्टर और लैच का उपयोग किया जाता है। आपके चार ऑप्शन हैं, कौन सा सही है आपको बताना है। निम्नलिखित में से किसमें ट्रांजिस्टर और लैच का उपयोग किया जाता है? तो आपका इसका सही आंसर है एस रैम में। ठीक है, आप ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक किलो बाइट के बराबर है? कौन एक किलो बाइट के बराबर है? चार ऑप्शन है, कौन सा सही है आप बता सकते हैं। तो इसका सही आंसर है आठ हज़ार एक सौ बानवे बिट्स, ये होता है एक किलो बाइट के बराबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न आउटपुट डिवाइस में से किसे विजुअल डिस्प्ले यूनिट यानी कि वीडीयू भी कहा जाता है? ठीक है, निम्न आउटपुट डिवाइस में से किसे विजुअल डिस्प्ले यूनिट वीडीयू कहा जाता है? ठीक है, ऑप्शन आपके चार हैं, इसमें से कौन सा सही है आप बता सकते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो मॉनिटर। मॉनिटर को वीडियो यानी कि विजुअल डिस्प्ले यूनिट कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोम का प्रकार नहीं है? ध्यान रखें कौन सा रोम का प्रकार नहीं है। आपके चार ऑप्शन हैं, इसमें से कौन सा सही है आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन डी रोम। इसका हो गया सही answer option number three. Next question है कि निम्नलिखित में से किसको निरंतर डाटा बनाए रखने के लिए रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है? आपके चार ऑप्शन हैं, कौन सा सही है आप बता सकते हैं। निम्नलिखित में से किसको निरंतर डाटा बनाए रखने के लिए रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है? आपका सही आंसर है डी पैम, ऑप्शन नंबर चार इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? आपके चार ऑप्शन हैं, कौन सा सही है आप बता सकते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार विंडोज। विंडोज जो है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर प्रणाली पर विभिन्न कार्य करने के लिए अभीष्ट प्रोग्राम एवं डेटा के सेट को किस नाम से जाना जाता है? आपके चार ऑप्शन हैं, कौन सा सही है आपको बताना है। यानी कि कंप्यूटर प्रणाली पर विभिन्न कार्य करने के लिए अभीष्ट प्रोग्राम एवं डेटा सेट को किस नाम से जाना जाता है? आपका यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, वर्चुअलाइजेशन। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न विकल्पों में असंगत की पहचान करें, यानी कि अलग कौन सा है इसमें आपको बताना है। ठीक है, चार ऑप्शन है, इसमें से अलग कौन सा है? तो इसका सही आंसर है आईओएस। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि विंडोज एट में स्क्रीन सेवर प्रतीक्षा समय किस में होता है? क्या है? विंडोज एट में स्क्रीन सेवर प्रतीक्षा समय किस में होता है? आपके ऑप्शन है चार, मिनट्स, घंटों, सेकंड्स या नैनो सेकंड्स में। आपका सही आंसर क्या है आपको बताना है। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, मिनट्स में, यानी कि विंडोज एट में स्क्रीन सेवर प्रतीक्षा समय मिनट्स में होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का मालिक कौन है? आपके चार ऑप्शन है इंटेल, आईबीएम, एप्पल या फिर माइक्रोसॉफ्ट। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का मालिक कौन है? तो आपके ऑप्शन नंबर चार जो है माइक्रोसॉफ्ट, ये इसका है सही आंसर। ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।